मैं आदित्यनाथ योगी इश्वर की सबद लेता हूं कि 12 मार्च 2007 में भाजपासांसद योगी आदित्यनाथ लोकसभा में अपने सही योगियों के बीच खड़े थे और रोय थे ऐसा कहा जाता है कि योगी जी एक कटर नेता है जो कि कुछ हद तक सही भी है लेकिन उनका एक दूसरा चैरा भी है जो 2007 में हम लोगों ने संसद में देखा था जब वो रोय थे लेकिन क्या आप जानते हैं उनको रोना क्यों पड़ा था 2007 में 13 साल पहले बीजेपी संसद और वर्दमान के उत्तर प्रदेश के मुख्य मंतरी योगी आदित्यनाथ बेहत भावक मूर में लोगसभा के ततकालिन स्पीकर सौमनाथ चैटरजी के सामने लोगसभा में अपने सहीयोगियों के बीच खड़े हुए थे स्थिती ऐसी थी कि भगवा पहनने वाले मंतरी के आसु तक कम हो गए हालांकि उन आसुओं का कारण उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्य मंतरी मुलायम सिंग यादव थे 2007 में गोरकपुर के संसत को गिरफटार किया गया था उनकी गिरफटारी से उत्र प्रदेश में सामप्रदाइक हिंसा बढ़क गई थी इतना ही नहीं गोरकपुर में शुरू हुई हिंसा 12 नसी के कुछ हिस्सों में भी फैल गई मुसीबत तब शुरू हुई जब आदित्यनात में शहर में एक शादी पार्टी में अल्प संख्यक समुदाय के एक सदर्शेद्वारा कथित तोर पर मारे गए एक व्यक्ति की शोकसभा आयजित करने पर जोर दिया प्रशाशन ने ये आशंका चताई कि सांप्रदायक तनाव बढ़ेगा और बैठक को रुका जा सकता है और उस समय सांसद को हत्यारे की गिरफतारी की मांग के लिए सडकों को अबरुद करने के लिए गिरफतार किया गया था उनकी गिरफतारी से शहर में दंगों की जड़ी लग गई उन्हें 11 दिनों के लिए जेल में बंद किया गया था आधितनाथ के गुरू और पूर्वसांसद महंत अवध्यनाथ ने गिरफतारी को अपमान बताया था गौरकपुर के गौरकनाथ सकल छेतर में व्यापक हिंसा हुई थी गौरकनाथ मंदिर की दिवार का एक हिस्सा छती ग्रस्त हो गया गुसाई भीर ने दुकानों, घरों और UPSRTC की बसों में आग लगा दी जिससे छेतर में प्रशासन ने कर्फ्यू लगा दिया उस दिन लोग सभा में अपमानित महसूस करते हुए आधित्यनाथ ने सदन में अपनी भावनाओं को व्यक्त करने के लिए चुना था एक आसु भरे आधित्यनाथ ने सदन से पूछा कि क्या वो उन्हें कोई सुरक्षा और आशवाशन दे सकते हैं और अध्यक्ष से अपील करते हुए उन्होंने कहा कि उन्होंने कैसे सन्यास लिया और अपने माता पिता को पीछे छोड़ दिया ताकि वो समाज और लोगों की सेवा कर सके उन्होंने ये भी कहा कि वो गोरखपुर से बार-बार कैसे चुने गए थे और इसके बावजूद उनके साथ ये अन्यायपुर्ण विवहार किया गया था मुझे सिर्फ इसलिए अपराधी खोशित किया गया क्योंकि मैंने भ्रष्टाचार को इंगित किया था मैंने भारत नेपाल में ISI के साथ गाट का आववान किया था इसलिए मेरे खिलाफ ये मामले गड़े जा रहे हैं वो कहते हुए सुने जाते हैं यहां तक कि उन्होंने ये भी कहा कि वो इस सब को छोड़ने के लिए तयार है अगर वो इस तरीके से बनी रहती है तो वो वापस आ जाएगी और आप ये विडंबना देखे कि एक बार पूर्व सीम मुलायम सिंग यादब योगी आदितनाथ को मुख्यमंत्री के रूप में शपत दिलाते हुए देखे गए थे वो आदमी जिसे उसने गिरफतार किया था और वर्षो पहले रोने के लिए बनाया था इसलिए कहा गया है समय सब का आता है बात बस समय समय की होती है लेकिन राजनीती में ये सब तो होता रहता है किसी नेता की किसी से मतभेथ हो सकते हैं लेकिन समय आने पर वो मित्ता भी कर लेते हैं जैसे की कुछ हुआ ही नहीं था आपको ये जानकारी कैसी लगी हमें नीचे कमेंशेशन में ज़रूर बताईएगा साथ ये से लाइक और शेय भी कीजेगा और इसी तरह के और भी कई मज़ेदार तथे हम आप तक हर रात नों बजे यूँ ही पहुचाते रहेंगे इसलिए चैनल के साथ बने रहें